Hello everyone, welcome back to my channel. So today I am going to share this beautiful makeup look for Teej. And सबसे बड़ी बात यह है कि मैं कोई भी makeup tutorial में कभी भी filter यूज़ नहीं करती हूँ। ओरिजिनल कैमरा से जो मैं शूट करती हूँ वो भी फ़ोन से, वही आप लोगों के साथ अपलोड करती हूँ, सो that आपको makeup की क्वालिटी पता चल सके। और मैं आपको ये भी बता दूं कि यहाँ पे मैंने जितने भी प्रोडक्ट्स यूज़ किए हैं सारे बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल हैं। I guess mostly सारे 500 के अंडर ही हैं। तो मेरे वीडियोस काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल होते हैं। मैं बहुत ही रेयरली ऐसे प्रोडक्ट्स होते हैं जो, अ, you know below 1000 use करती हूँ। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। सबसे पहले मैंने फेस पे स्टे कोकी का प्राइमर ऑयल यूज़ किया है। तो अभी कुछ दिनों से मैंने यहाँ पे स्किन केयर रूटीन यहाँ पे शेयर करना स्किप कर दिया है, बट डेफिनेटली जल्दी शेयर करूँगी। नेक्स्ट मैं यहाँ पे अपने डार्क सर्कल्स को हाइड करने के लिए यूज़ कर रही हूँ स्विस ब्यूटी का कंसीलर पैलेट। मैंने पीच करेक्टर यूज़ किया है। अभी बहुत ज़्यादा डार्क सर्कल्स हो रहे हैं क्योंकि बिल्कुल भी रेस्ट करने का टाइम नहीं मिल पा रहा है। बहुत सारी अपडेट आप लोगों के साथ शेयर करनी है जो कि जल्दी शेयर करूँगी। फिर मैंने फाउंडेशन के लिए यहाँ पे इनसाइट का फाउंडेशन यूज़ किया है जो कि बहुत अफोर्डेबल है, येट आप देख सकते हैं इसकी फिनिश कितनी ज़्यादा अच्छी है। So I am a very big fan of this foundation. और मैंने सेम स्विस ब्यूटी के पैलेट में से कंसीलर शेड पिक किया है थोड़ा सा फेस को हाईलाइटिंग प्रोवाइड करने के लिए। एंड मेरी ड्राई स्किन है, still you can see the glow on my face. कहीं से भी प्रोडक्ट्स चीप नज़र नहीं आ रहे हैं, ऑल्दो सारे के सारे बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल कैटेगरी, अ, के हैं। अ, फिर मैंने फेस को सेट करने के लिए यहाँ पे यूज़ किया है ब्लू हेवन का लूज़ पाउडर। मैंने जस्ट यहाँ पे कंसीलर, अ, सेट किया है और थोड़ा बहुत जो लेफ्ट ओवर था मेरे ब्रश पे उसी की हेल्प से मैंने अपने बाकी फेस, अ, के जो makeup है उसको सेट किया है, सो that बहुत ज़्यादा मैट लुक ना आ जाए मेरे फेस पे, क्योंकि मुझे थोड़ा सा ड्यूई makeup पसंद है। फिर मैंने यहाँ पे ये, अ, निका के का कॉन्टूर पैलेट यूज़ किया है फेस की कॉन्टूरिंग करने के लिए। Teej का makeup लुक क्रिएट कर रही थी तो मुझे, अ, चाहिए था red lipstick with subtle eye makeup, although मैंने यहाँ पे बोल्ड काजल यूज़ किया है। अगर आप न्यू ब्राइड है ना तो ट्रस्ट मी ये makeup बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। Makeup को सेट करने के लिए मैंने यहाँ पे ब्लू हेवन का makeup फिक्सर यूज़ किया है, सो that makeup थोड़ा लॉन्ग लास्टिंग हो जाए। पूजा वगैरह में बहुत ज़्यादा स्वेटिंग होती है ना, तो आपको makeup फिक्सर ज़रूर यूज़ करना चाहिए। डिसेंट, अ, you know time तक makeup आपका रह जाता है, टिका रह जाता है फेस पे। I guess 4 to 5 hours तो आराम से रह जाएगा। फिर मैंने पे यहाँ पे एल ए कलर्स का ब्लश पैलेट यूज़ किया है। It also has a subtle glow जो कि काफ़ी अच्छा लगता है। आप चाहें तो हाईलाइटर स्किप भी कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ पे फुल tutorial शेयर किया है। तो यहाँ पे मैं मेबलिन का हाईलाइटर यूज़ कर रही हूँ। पिंक, अ, वाला जो शेड होता है ना वो मैंने यूज़ किया है। And this is going to look, uh, beautiful on new brides. Festive season आ रहा है, शादी का सीज़न भी फिर स्टार्ट हो जाएगा, तो आप इस तरह के मेक-, के, अ, makeup लुक्स क्रिएट कर सकते हैं। फिर मैंने यहाँ पे आई makeup के लिए ये बहुत ही सटल सा कलर पिक किया है एच आर के पैलेट में से। अगेन बहुत ही अफोर्डेबल आई शेडो पैलेट है। और मुझे ये वाला जो आई makeup लुक मैं क्रिएट कर रही हूँ ना, ये इसका कॉम्बिनेशन मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगता है। मैंने अगेन दूसरे एच आर के पैलेट में से गोल्डन शेड को पिक करके अपने, अ, you know eyes पे इस तरह से पैट करते हुए फिंगर की हेल्प से ही अप्लाई कर लिया है।
तो बहुत ज़्यादा ब्रश मैंने यूज़ नहीं किया है। फिर मैंने ये ब्रॉन्जी शेड को पिक करके आउटर आई पे अप्लाई किया है डेप्थ देने के लिए। तो अगर आप बिगनर हैं तो आपको बहुत सारे makeup ब्रश की ज़रूरत नहीं है, एक दो makeup ब्रश से भी आपका काम चल जाएगा। And trust me this combination looks stunning you guys, बहुत ज़्यादा नेचुरल भी लगता है। फिर मैंने लैक्मे की आईलाइनर यूज़ की है। This is my one of the favourite eyeliners क्योंकि इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, प्राइस बहुत अच्छी है। एंड मैंने यहाँ पे बहुत ही बोल्ड सा विंग ड्रॉ किया है। एंड uh, काजल के लिए मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ फेसेस का काजल, और मैंने अगेन यहाँ पे bold cat eye kind of you know kajal apply किया है। Although I am not very good at it but या कभी कभी मैं ट्राई कर लेती हूँ इसको भी। Uh, उसके बाद you know I am using this Maybelline का मस्कारा जो कि वॉशेबल है, आप चाहें तो वाटरप्रूफ भी यूज़ कर सकते हैं। And later on it's your call कि आपको फॉल्सीज अप्लाई करने हैं या फिर नहीं। तो मैंने फॉल्सीज डेफिनेटली अप्लाई किया है क्योंकि कैमरा पे ना वो थोड़ा ज़्यादा अच्छा नज़र आता है, बहुत अच्छा विजिबल होता है। सो, उसके बाद मैंने अपने आईब्रो फिलिंग के लिए यहाँ पे यूज़ की है मेबलिन की आईब्रो पेंसिल क्योंकि ऑलरेडी डेंस आईब्रोज़ हैं। I just wanted to fill in the sparse area so that ये काफ़ी ज़्यादा नेचुरल लगे। मैं बहुत ज़्यादा ड्रामेटिक नहीं करना चाहती थी आईब्रोज़ को। Okay so my eyebrows are also done. फिर मैंने ये बहुत ही यू नो बेसिक सा गोल्डन ग्लिटर यूज़ किया है जो कि मैंने लोकल market से परचेज़ किया था, काफ़ी अफोर्डेबल था। इसको जस्ट मैंने अपने गोल्डन आई शेडो पे थोड़ा सा पैट कर लिया है सो दैट एक यू नो सटल सा ग्लो आ जाए। लिपस्टिक के लिए यूज़ कर रही हूँ पर्पल की ultra H D matte liquid lipstick, perfect red shade for brides. In fact अगर आपको रेड लिपस्टिक पसंद है ना तो आपको ये शेड ज़रूर ट्राई करना चाहिए। एंड यहाँ पे आप देख रहे होंगे काफ़ी टाइम से कि मैंने पिन यहाँ पे लगाया हुआ है क्योंकि ब्लाउज़ काफ़ी ज़्यादा लूज़ थी, मॉम की थी, जस्ट मैंने उसको फिटिंग करवाया था। And this is my final finished look. Sari और ज्वेलरी का जो भी लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, इनकेस अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं तो। makeup कैसा लग रहा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। This is the unfiltered and you know कोई भी मैंने यहाँ पे ब्यूटी um, होता है ना, ब्यूटी कैमरा ये सब यूज़ नहीं किया है, मैं कभी यूज़ नहीं करती मेरे वीडियोस के लिए, और सिर्फ मैं रील्स वगैरह में यूज़ करती हूँ, अदरवाइज़ यूट्यूब के कोई भी वीडियोस में यूज़ नहीं करती। तो या आई थिंक आपको आप लोगों आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। प्लीज़ अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए, मुझे सपोर्ट कीजिए। मैं इस तरह के अफोर्डेबल कैटेगरीज़ की बहुत सारी वीडियोस मेरे चैनल पे ऑलमोस्ट एवरी डे अपलोड करती हूँ, सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए। मुझे बस मोटिवेशन की ज़रूरत है। तो यस, आज के लिए बस इतना ही। अब मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.